Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, आज हिमाचल प्रदेश में एलटी कमीशन के एग्ज़ाम को कंडक्ट किया गया था और इसका जो पोस्ट कोड है ये है 919। मुझे पूर्णतः आशा है कि जो भी विद्यार्थी हमारे चैनल के साथ तैयारी कर रहा था, हमारे यूट्यूब चैनल, व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप के साथ तैयारी कर रहा था, उसका पेपर अच्छा हुआ होगा, क्योंकि ये जो प्रश्न पत्र का लेवल था मॉडरेट लेवल का था, उतना ईजी भी नहीं था, उतना टफ भी नहीं था, ठीक है ना, बीच का पेपर था ये। हमारे चैनल में आपसे इसी प्रकार की तैयारी करवाई जाती है, तो ये आपके लिए आसानी हो गई होगी पेपर में, मुझे आशा है। तो इस पर जो ये वीडियो है इसमें हम इसके पहले जीके सेक्शन को कवर करेंगे, बाकी के सेक्शन को भी धीरे धीरे डिस्कस करते रहेंगे। तो चलिए पहले इसके जीके सेक्शन को देख लेते हैं। मुख्यतः हम पहले देखेंगे HP GK सेक्शन को। चलिए देखते हैं। जो यहाँ पर पहला प्रश्न पूछा गया था, शनिदेव मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस स्थान में स्थित है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प होना था तो वो हो जाएगा लंबालू में। विकल्प ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। हाँ, ये भी बता दूं, अगर आपको किसी प्रश्न में डाउट लगता है तो आप अवश्य कमेंट कीजिएगा, हम उसे अवश्य देखेंगे। इसके पश्चात पूछा गया था, सारी मेला हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर मनाया जाता है? तो दोस्तों ये HP GK सेक्शन की अगर हम बात करें, ये जितने भी HP GK के क्वेश्चन थे, हमने हर जब हम हर संडे को प्रश्न पत्र को डिस्कस करते थे, जो भी एग्जाम हो वहीं से लिए हुए हैं ये प्रश्न, सारे रिपीटेड प्रश्न है HP GK की अगर हम बात करें तो, ठीक है ना। तो उसी को देखते हैं। तो पूछा गया था सारी मेला हिमाचल प्रदेश के किस स्थान में मनाया जाता है? तो सारी मेला मनाया जाता है आपके अर्की में। यहाँ पर जो विकल्प ए है बिल्कुल सही होगा। फिर पूछा है भोजपुरी उत्सव हिमाचल प्रदेश, भोजपुरी नहीं भोजरी उत्सव हिमाचल प्रदेश के किस स्थान में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है चंबा में, डी सही होगा। आगे है करथी, यहाँ पर कार्थी लिखा है, करथी हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र का लोक नृत्य होगा? तो ये हो जाएगा आपका कुल्लू का। 124 का डी सही हो जाएगा। फिर है 125 पॉलीएंड्री इन द हिमालयाज पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये हो जाएंगे डॉक्टर वाई एस परमार की पुस्तक। 125 का सही विकल्प सी हो जाएगा। फिर 126 संजय विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये आपके किन्नौर में स्थित होगी। 126 का सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है 127, इसमें पूछा गया है हिमाचल प्रदेश राज्य सूचना आयोग का गठन किस वर्ष हुआ था? तो यहाँ पर 127 का सही विकल्प हो जाएगा 2006 में हुआ था। हाँ दोस्तों, जितने भी प्रश्न यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ ये सभी हमने पहले डिस्कस किए हुए हैं, नए प्रश्न नहीं कह सकते हैं जीके के, ये पुराने ही प्रश्न हैं जो रिपीट होते आ रहे हैं। अगला प्रश्न है 128, हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति कौन थे? तो ये थे विकल्प A R K Singh, doctor R K Singh Himachal Pradesh विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति थे।
हाँ दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। अपने मित्रों के साथ शेयर कीजिएगा वीडियो को जिन्होंने ये पेपर दिया था। अगला प्रश्न है एक सौ उनतीस, सन 1948 में चीफ कमिश्नर प्रोविंस के रूप में हिमाचल प्रदेश का गठन कितने जिलों के साथ हुआ था? तो ये हुआ था चार जिलों के साथ। एक सौ उनतीस का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। आगे है एक सौ तीस, धामी गोलीकांड की घटना कब हुई थी? तो जो धामी गोलीकांड की घटना हुई थी ये 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में हुई थी। एक सौ तीस का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ इकतीस, सन 1805 में कांगड़ा पर किसने आक्रमण किया था? तो ये किया था गोरखा कमांडर अमर सिंह थापा के द्वारा। एक सौ इकतीस का सही विकल्प सी हो जाएगा। फिर है एक सौ बत्तीस, फिरोज शाह तुगलक के आदेशानुसार किस मंदिर में तीन सौ संस्कृत पुस्तकों का अनुवाद फारसी में कर सुरक्षित रखा गया था? तो यहाँ पर एक सौ बत्तीस का सही विकल्प हो जाएगा ज्वालामुखी मंदिर। एक सौ बत्तीस का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ तैंतीस, मुक्किला ग्लेशियर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये आपके लाहौल स्पीति में हो जाएगा। एक सौ तैंतीस का सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ चौंतीस, स्वान घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो स्वान घाटी होगी ऊना में। एक सौ चौंतीस का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ पैंतीस, सोलंग पर्वत चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये हो जाएगी कुल्लू में। एक सौ पैंतीस का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। आगे स्टार्ट हो जाते हैं करंट अफेयर के क्वेश्चन। तो अगर इनमें से किसी में आपको संदेह हो तो अवश्य बताइएगा। सी स्नॉट जो हाल ही में समाचारों में था कि किस देश के समुद्र तट पर एकत्र होती सूचना है? क्या प्रश्न है? सी स्नॉट जो हाल ही में समाचारों में था कि किस देश के समुद्र तट में एकत्र होती सूचना है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प मुझे लग रहा है तो एक सौ छत्तीस का सही बी होना चाहिए, पर एक बार आप इसे अवश्य देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ सैंतीस, ईगल एक्ट के नाम से हाल ही में किस देश द्वारा एक नया कानून लागू किया गया है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा यूएसए या अमेरिका। एक सौ सैंतीस का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ अठतीस, एम बी एक्सप्रेस पर्ल जो हाल ही में श्रीलंकाई समुद्र तट में डूब गया था किस देश का था ये? तो ये था सिंगापुर का। एक सौ अठतीस का सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा।